जो सरकार के दुवारा लगाया पैसा है वो उसका सही उप्योगर सही मक्सद से नहीं उपाया हाँ आपके चुनावी समर में कुछ लोग वहाँ पहुचने का काम किया लेकिन लोगों ने उनको उसी नजरिये से देखा कि यह चुनावी मेंटक की तरह सब टर टर कर रहे हैं मेरा नाम अजे सिंग रुहिला है और मेरी प्रतनी सपना रुहिला के पार्देंता पार्टी की प्रतिनिद्रत में हमारे विश्वास रखा है और सबसे पहले मैं अपनी बात कहने थे पहले सिटी वैब द्यूज चैनल का आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि तीन बार चुनाव लड़ चुके हैं और निर्दली और इस बार भाजपा से चुनाव लड़ रहे हैं तो किन मुद्दो को लेकर जनता के बीच में पहुँच रहे हैं कि मैं जनता के बीच में रहने का काम करता हूं यहां कभरिस्तान है संसान घाट है उस पर सभी मेंने नलके लगवाए 700 से 800 पेंसने मेरे द्वारा विद्वा पेंसन, वर्दा पेंसन, विकलांग पेंसन ये मेरे द्वारे बनाई गई है और जो आब भारतिनता पार्टी में जब से मैं काम कर रहा हूँ यहां 800 से 900 मकान बनाए गए उसमें जो है यहां जो मुस्लिम बाहुलिया इलाका है यहां जादे तर मकान जो है उसमें मुस्लिम इलाके से ही हमने बनवाए हैं सहयोग किया है बनवाने के लिए उसके लिए जो हमने किसी का काम करते हैं यहां एक बहुत पुराना में इंडेस् क्या कुछ समझ से अपने अंबेटा पीर में 10 साल से यहां पर शाकर जी रहे है चेरमन तो किस दरे से नहीं कंवी हैं कुछ कमया वही तुम मैं को कि यह जो हचली दशनम का जो शाकर्जी रहे है वह तो शेहीं कैसरे साल से हम बात करें जो 20 साल का अगर हम रिपोर्ट कार्ड करें चेरिमेन के लिए यहां की राजिकी में आए यहां एक तब से बात करें यहां सबकों का व्यकास हुआ ही है लेकिन जो होना चाहिए था मुलबूत सुविधाय यहां की बेरोजगारी है यह मिदिल कलास के लोग यहां कोई यहां के जनपरतिनियों के कारण इनकी नहीं और रोजगार के लिए यहां संसाधन है नहीं और तो और तोर यहां एक टंकी बनी हुए है जिसे 20 साल पहले बनाई गई थी जो आपजा जो है आपजा जो सुनिता देवी को चुनाव लड़ा रहे है राजमार कुराला जी उनी के कारेकाल में बनी थी तंकी आज तक उस तंकी का पानी यह नहीं बता कहा गया कैसे गया आज त और अन्य इतने समझ्याए है एक यहां जोड है जोड में पानी इतना भर जाता है जब बारीत आती है कि वहां के दो-दो फिट पानी होता है यह पढ़ता है कि वह सारा अगा सारा पानी बजार में कटा होता है बजार में जो है आना जाना दुरबर और वहां के जो दुकान जो है आधर स्योजना में इसको कराया उसके तीन क्रोड रुफे यहां दिलाए गए आपने देखा होगा है चारतरफ इस्टेट लाइटे लगी यह उसी की देन है आपने बैंचे रेकियोंगी यहां अभी 25 वाटर कुलर लगने वाले हैं उसी आधर स्योजना के तहट 24 वाट लगने आ रहें इसको आधर स्योजना के तहट हम हमारा मकसद भी चुनाव लगने का यह है कि अब बीसी में सीट आ गई और महिला सीट है तो मैं अपनी प्रतिनी सपना रोहिला का प्रतिनी रित्वाइब करकर जनता के पास जा रहा हूं और उस च्वंबी जनता से मिल रही अगर वह चाहते हैं अपने प्रियास करते तो उसको उसका पानी जो है खाले पर जाने का काम करता लेकिन वह बीच में उन्होंने आदा जोड़ा चोड़ दिया उसका नुक्सान यह हुआ कि जहां वह पानी निकलता है उनके खेतों में पानी गुज जाता है अब वह उनको उनकी खड़ी-खड़ी फसले करा हो जाती है तो वो जो सरकार के दुवारा लगाया पैसा है वो उसका सही उप्योगर सही मकसर से नहीं हो पा रहा है इसके लिए अब तो यह है कि जनता अगर हमें चुनती है तो जनता के दुवारा अभी जो यूपी में 47,000 मकान दिये ब्भाजशमा से आप थो बस्पा से और कंग्रेस पड़ी से और सaces सपा भी हैं तो किस तरह से देखते हैं क्या भाजशमा इस बार किसी से टक्कर मान रही है भाज़पअ एक लाज़ेस करилось पार्टी है उससके जो कारिय करता है निस्टा बान कार्यकरता है धरातल से जुड पंग्रेस में ते और बहुजन के लोग जब उने के पास जाते थे अब कैश्छे पर कराते अब जो लोग है विजो कर्द में आ बस्पाł में आने के कारण तो कोई आलवेन लिघ रहा और क्योंकि यहां लोकल चुनाओ है फेशिंग पावर है यहां करम करम परधान है जो आदमी जैसा करेगा ऐसे ही वोटर उसकी साथ जुड़ेगा मारती बसपा से कहती है कि दलित और मुस्लिम का समीकरण है वहीं सपा से अकलेश यादव कहते हैं कि मुस्लिमों का साथ सपा के साथ है तो भाजबा अपनी जीत का समीकरण किस तरह से देखती है वो सब पार्टिया अपनी बात रखती है लेकिन भारती जनता पार्टि सबका साथ सबका विश्वास और सबके सबका विश्वास पर हम जो करते हैं और यह तो सब है अब जो लोकल जो चुनाओ है वो सबका साथ सब का विकास और सुब के विश्वास पे जो हम चुनाओं लेकर हम उनके बीच में जाएंगी मैं एक बात बताना चाहता हूं यहां के जो लोकल जनपर्थे निदी हैं मैं ठारा साल से इद गहां पे जाने का काम करता हूं वहां ठारा साल में किसी ने इद कहीं पड़ ली होगी लेकिन मैं ठारा साल से उनके बीच में कड़ा हूं जो मेरी हैसियस है मैं उनका स्वागत उसी से फूलों से पानी से और मिश्ठान से उनका स्वागत अभी नंदन करता हूं महां कोई नहीं परती निदी वहां पहुचने का काम करता हां आपके चुनाओं समर में कुछ जिनकलती हैं। सी छल गए उनका पूरा सहीहोग करते हैं उनकी स्वाइट इस जो वी करतें तो जो जनता मैं जो प्रती नहीं इसे सुना होें अमुद्धधं कि सब्सक्राइब अटनीम और तो किस बंढ़ती बाहिए इस वक्त यहां पर जो है अभी हमें जनता का इतना अच्छा समर्थर मिल रहा है कि जनता यह नहीं देख रही कि हम भारते जंदा पार्टी से चुनाव लट रहे हैं वो जंता ये कह रही है कि हम अपने प्यारे कोकी वकील की जी की साथ है और क्योंकि कोकी वकील हमारे दुख सुक में साथ है और वो भारते जंदा पार्टी यानि कि सरकार का प्रतिनिद्रित्व भी कर रहे हैं अगर हमारा परतिने थे उनका प्यारे को के सरकारें चुनाव जीतने का प्रतिन सल रहे हैं कि यहार साब शुए ठालेंगें 창ाफ है उसमें और्शी होने कर queen यहां कि जनपती निदि ने कोई चिठी नहीं लिखते कोई परिकरिया नहीं करते नस्यमों से मैं मानता हूं को चिठी मुख्यमंत्री सहाब को लिखी हो लेकिन अगर हम यहां हम बनते हैं यहां इंडेश्टी एरिया जो कटा हुआ है उसों फैक्ट्रिया लगनी लगनी चाहिए थी लेकिन आप से मंत्री जी है उनसे चिठी लिखाई डियम सहाब से कराया आज की स्तिति है कि उनका पिछला नोटिविकेशन जो निजज़्टी एरिये में था वो उन्होंने रद कर दिया और चुनाओं के बाद वो जो है यहां फैक्ट्या लगने का काम होगा लगों लगने का काम होग तो बेरोजगारी हटेगी यहां की क्योंकि यह मिडिल कलास हैं यहां के लोग सभी लोग बाहर सारनपूर जाने का काम करते हैं और जब यह यहां फैक्ट्या चारो तरफ लगेंगी यहां विकास होगा अभी देखना आप रात को आके यहां जो आधर्स योजना में हमने द महाल बड़ा गरम है तो जनता से इस वक्त क्या पील करना चाहेंगे चार तारीक को बटन दबेगा मैं अमबैटे की अपनी भौली भाली जनता से अपने मतदाताओं से एक ही निवेदन करता हूँ कि न्याय और अन्यायी की लड़ाई है अब जा बीच-साट साल से अमबैटे का विकास रुका हुआ है थमा हुआ है एक अमबैटे को एक बुड़ा अमबैटा बना दिया इन कि अगर आप सरकार की साथ रहकर सरकार के प्रतिनित को जो माननीय योगी जी ने हम पे विश्वास रखके फूल के निशान दे कर हमें पार्टी ने विश्वास वेक्त किया अगर जनता भी उसी विश्वास को बना के रखती है तो माननीय योगी जी अपने संदेश में सार खना हुझते हैं एकने बॉर्ड में पोछते हैं तो मैंने मानता है यहां पानी की सब्सक्राइब या थाना नहीं है यहां बिजली घर नहीं हैं आप $ नहीं है जो हमारी पंद्रब्लेह आप देख लीएसका भी वो भी पानी के गड़े में है अगर बारिस आ जाए तो भी डूब जाए उसको भी एक जो खेडा रोड है उस पे हमारा मिशन है कि वहां अच्छी जंगे लेके उसको उसे बहुत अच्छी नगर पाली काम बनवाने का काम दरे मेरी जंता से एक ही मारमी कफील है कि हम 15-20 साल से आपक साथ सबी के खंदा से कंदा मिलाकर जो आठ सो पेंसरे बनवाई जो मकान बनवाए हमने किसी से कोई मकान में कोई कोई बता दे कि हमारे भारजनता पार्टी के जन्द परतिनी दिने कोई लिया लेकिन हाँ लोकल जो जन्द परतिनी दिया है जब हम जन्ता के बीच में जात के लिए हम बैटे के विकास के लिए आप चार तारिक को जब अपना खीमती वोट अपना वह मुल्य वोट डालने जाएं तो आप यह ना देखेगी कौन है कूं किसको दे रहे आप विकास सील अगर आप विकास कराथा चाहते तो सरकार ही विकास करा पाएगी सरकार का प्रति बैटा के देखते हुए इसको जवान स्मार्ट सीटी बनाने के लिए अपना वोट और सपोर्ट की सहयोग करें इन्हीं के साथ की मैं आपका बहुत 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 धन्यवाद करता हूं कि आपके कीमती समय निकाला और जनता से फिर यही अपील करूगा चार तारिक को कमल के पूल कर आप सपना रुहिला को अपना जनप्रतिदी मनाए और अब बैटे के विकास में अपना शायोग करें आपके जानदेवाद कि आप कि आप कि आप कि आप